अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग SafeCity के साथ मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
और मैं हूं ताहिरा अली।
क्या हाल चाल है आपका? उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारे देखने वाले सुनने वालों को मेरा और ताहिरा की तरफ से बहुत प्यार भरा सलाम। आज मौसम बहुत ही खुशगवार है। मैं घर से निकला तो थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही थी, कुछ जगहों पे बहुत तेज़ बारिश हुई है। मैं भीगता हुआ ऑफिस आया हूँ। ताहिरा, आप बताएं, जब आप घर से निकली तो क्या बारिश हो रही थी और क्या बारिश स्लो थी या तेज़ बारिश हो रही थी?
मैं जब घर से ज़ुबैर निकली हूँ तो उस वक्त बूंदाबांदी हो रही थी और जब मैं गाड़ी में थी तो बारिश काफ़ी तेज़ हो गई, तो मौसम खासा खुशगवार था।
हम्म।
मतलब आज आपका दिल चाह रहा था कि आप घर से बाहर निकलें। मतलब नॉर्मली ऐसे ही होता है कि सुबह में जब आप उठते हैं तो आपका दिल नहीं चाहता अपना बिस्तर छोड़ने को या फिर ऑफिस आने को, गर्मी होती है ना सुबह सुबह में, लेकिन आज आपका दिल चाह रहा था कि आप बैठें, आप बहुत से ऐसे स्नैपचैट के फ्रेंड स्ट्रीक्स बना रहे होते हैं, स्टेटस लगा रहे होते हैं, तो अच्छा आज खुशगवार मौसम था।
The point is this कि अगर मौसम खुशगवार हो तो आपका मूड ऑटोमेटिकली हैप्पी हो जाता है।
बिल्कुल, डेफिनेटली
आप जो चिड़चिड़ापन होता है आपका, या आपको तो अपने माहौल के इर्द गिर्द लोगों से कोई मसाइल पेश आ रहे होते हैं, तो मौसम में, अच्छे मौसम में इतनी ताकत है कि वो आपके मूड को खुशगवार कर देता है।
ऐसे है।
तो इसके साथ साथ हम ये भी बात ज़रूर आपको बताना चाहेंगे कि बेवकूफ़ और अक्लमंद लोगों की क्या पहचान होती है। और बेवकूफ़ इंसान वो इंसान होता है जो कि बिला वजह कहीं भी किधर भी आ, सोचे समझे कोई भी बात कर देता है, अपनी अप, कुछ भी बोल देता है, अपनी अपनी अकल का इस्तेमाल नहीं कर देता।
बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देता है। बिल्कुल।
तो इस पे एक बड़ी खूबसूरत कोटेशन है नेल्सन मंडेला साहब की। नेल्सन मंडेला साहब कहते हैं कि अक्लमंद की खामोशी बेवकूफ़ों को इख्तियार दे देती है। कोई भी दानिश्वर शख्स खामोश रहेगा तो बेवकूफ़ जो शख्स होंगे उनको ज़्यादा बोलने का मौका मिल जाएगा। तो दानिश्वर शख्स की कोई भी एक बात बेवकूफ़ शख्स को खामोश करवा सकती है। तो इसके साथ साथ हम चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ जो है आज के अखबारात। जिस तरह हमने शो के आगाज़ में बात की मौसम के बारे में, तो मौसम के बारे में बात करने से पहले हम क्यों ये बार बार इसको, इस चीज़ को हम याद करवाते हैं अपने नाज़रीन हाज़रीन को कि बारिश और बर्फ़बारी और तेज़ हवाओं का नया सिलसिला शुरू हो गया है। बारिश और बर्फ़बारी का सिलसिला उनतीस अप्रैल तक वक्फे वक्फे से जारी रहने का इम्कान है।
और ये ना सिर्फ लाहौर में बल्कि Pakistan के डिफरेंट एरियाज़ में, जैसे के पी के, बलूचिस्तान, जो पहाड़ी इलाका जात हैं, वहाँ पे बर्फ़बारी का भी इम्कान है। तो इस हवाले से ज़ुबैर हमें केयर करनी है, ख्याल करना है।
बिल्कुल केयर करनी है।
बिल्कुल
और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है ताहिरा, देखने वाले सुनने वालों को बताने के लिए कि जब तेज़ हवाएं चल रही होती हैं, वैसे हम इंसान की कुछ फितरत ऐसी है कि जब ज़्यादा गर्मी हो तो वो अच्छे मौसम की दुआ मांगता है, जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ जाए तो कहता है या अल्लाह धूप निकल आए। तो जब अच्छा मौसम भी होता है, तेज़ हवाएं भी चल रही होती हैं, तो आपको इस चीज़ का ख्याल रखना होता है कि कोई अगर आपकी गली मोहल्ले में इर्द गिर्द कोई बिल बोर्ड लगा हुआ है या कोई आपकी ऐसे साइन बोर्ड साइन बोर्ड लगा हुआ है या कोई ऐसी इमारत जो कि कच्ची है, जिस पे बोसीदा है, पुरानी है, जिस पे सीमेंट का काम होने वाला है, जिस पे कोई रेत बजरी एक्स्ट्रा लगने वाली है, गिर जाने का खदशा होता है तेज़ हवाओं से, तो इस चीज़ से भी आप लोगों ने जो है वो देखभाल के एहतियात से एहतियात से करें, उनसे थोड़ा दूर रहें,
बिल्कुल। साइन बोर्ड है, बिल बोर्ड है, बोसीदा है, पुरानी है। मतलब इन शॉर्ट के गिर गिर जाने का उसका खदशा होगा। बिल्कुल। एहतियात करें, उनसे थोड़ा दूर रहें और जो तारें हैं स्पेशली आप कहीं भी देखते हैं कोई आप देखते हैं कि तार है बिजली की तो आप उससे दूर दूर रहें। इन सारी चीज़ों से एहतियात करें ताकि खुदा न खास्ता कोई भी ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश ना आ सके।
पेश ना आए।
और बारिश के लिए भी हम यही दुआ करेंगे कि बारिश रहमत की हो, ज़हमत की ना हो, बल्कि मैं तो कहूँगी बारिश हो ना, क्योंकि इस मौसम में जो गंदम का मौसम होता है हमारे किसान भाई यही कहते हैं कि बारिश की तो सोने की बूंद भी अगर गिर जाती है तो वो भी ना हो, क्योंकि इस वक्त बहुत ज़्यादा क्रूशल टाइम है, गंदम की कटाई चल रही है तो हो भी रही है तो रहमत की हो, ज़हमत की ना हो। और आप सब का जो है वो आप अपना ख्याल रखें, एहतियात करें। हाँ, रास्ते के हवाले से ये बताती चलूँ कि जब आप अपने घर से बाहर निकलना है, एक तो गैर ज़रूरी बाहर नहीं निकलना, और अगर आप घर से बाहर ट्रैवल करते हैं, रूट के हवाले से कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपने रास्ता F M eighty eight point six को ट्यून ज़रूर करना है। इसके बाद बिल्कुल जी, अगली खबर है हमारी कि ईरानी सदर Pakistan आए हुए हैं।
हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा, ये बताएं।
आप सबको पता है कि Pakistan आए हुए हैं, वो डिफरेंट शहरों का विज़िट कर रहे हैं और आज वो आए हुए हैं, उनका दौरा लाहौर है और वो लाहौर आए आके पहुंच चुके हुए हैं। लाहौर के डिफरेंट मकामात पे आज उनको उनको विज़िट कराया जाएगा। सी एम साहिबा की तरफ से उनका इस्तकबाल भी किया गया, साथ ही साथ जो है वो गवर्नर बलीगुर रहमान जो आ, वो उन्होंने भी उनको वेलकम किया। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि ईरान के जो सदर हैं वो यहाँ पे आए हैं, हमारी तरफ से बड़ा वेलकम भी उनको, और कल मैं देख भी रही थी उनको बड़े खुश थे, आके सारा विज़िट भी कर रहे थे।
बिल्कुल। बैरून मामलात हमारे अच्छे हों, बैरून मुल्कों के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हों, ये Pakistan की मईशत के लिए, Pakistan के लिए बहुत बेहतर है।
तो बिल्कुल। और आज उसी हवाले से उनके विज़िट के हवाले से आम तातील भी है लाहौर में, और स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ और बहुत से और भी अदारे जो ऑफिस वगैरह हैं वो भी बंद हैं। तो आपने आज गैर आज स्पेशली आज अपने गैर ज़रूरी तौर पे घर से बाहर नहीं निकलना, क्योंकि आपको पता है वी वी आई पी मूवमेंट है, बहुत से रूट्स आपको बंद मिलेंगे, रास्ते बंद मिलेंगे। स्पेशली रिंग रोड भी आज कुछ टाइम के लिए दोपहर तक के लिए रिंग रोड भी बंद है। और शहर की वही बात कि शहर पर अगर आपको ज़रूरी तौर पर बाहर निकलना है घर से बाहर तो आप रास्ता F M eighty eight point six को ट्यून करें, ट्रैफिक के हवाले से इंफॉर्मेशन लें कि कौन से रास्ते बंद हैं, कौन से रास्ते खुले हैं। तो छुट्टी का दिन घर में बैठें, बच्चों के साथ एंजॉय करें और इज्तनाब करें।
गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें, क्योंकि आपको तंगी हो सकती है ठीक ठाक किस्म की।
बिल्कुल, दिल चाहता है तो जी समोसे पकौड़े भी, लेकिन घर में बनाने हैं, बाहर से नहीं खाने।
घर के घर में बनाने हैं, बाहर से नहीं, और घर में भी उस शख्स के हाथ से खाने हैं जो अच्छे बनाता हो।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल।
<laughs> अगली खबर हमारे पास ये है कि Pakistan का पहला virtual women police station Meri Awaaz Maryam Nawaz का इफ्तिताह कर दिया गया है।
और अगली क्या खबर है ज़रा आपके पास?
ये VirtualPoliceStation मरियम वज़ीर आला Maryam Nawaz Sharif की हिदायत पर लाहौर में इसका इफ्तिताह कर दिया गया है, जिसमें सौ जदीद emergency panic one five button का भी इजरा कर दिया गया है।
अच्छा जुबैर, यहाँ पे हम सबसे पहले ये बताएंगे अपने नाज़रीन को कि कल सीएम साहिबा Maryam Nawaz साहिबा ने Punjab Safe Cities Authority का दौरा किया है और यहाँ पे आके उन्होंने चार डिफरेंट प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह किया है, जिनमें से जुबैर आपको बताएंगे कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं। एक तो हो गया जी virtual women police station, जिसका नाम क्या बताया आपने?
जी, उसके इसके इसका नाम बताया Meri Awaaz Maryam Nawaz.
बिल्कुल, ये जी police स्टेशन का नाम है।
आ, जी इसका police स्टेशन का नाम है, इसका इफ्तिताह कर दिया है, जिसमें सौ से जदीद एमरजेंसी Panic button panic one five button का भी इजरा जिसमें किया गया है।
और ये सेकंड प्रोजेक्ट ये है।
फिर उसके बाद वज़ीर आला ने लाहौर के पचास मकामात पर फ्री वाईफाई प्रोजेक्ट का भी इफ्तिताह किया है। उसके बाद जनूबी एशिया में पहली बार लाहौर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए उन्नीस ट्रैफिक की खिलाफ वर्जियों पर चलान, मतलब कि ट्रैफिक मामलात पे ऐसे उन्नीस वायलेशंस हैं जिसकी खिलाफ वर्जियों पर चलान भी शुरू कर दिया गया है। ये भी अपनी नौइयत में एक पहला प्रोजेक्ट है।
और ये चलान चलान तो ज़ुबैर पहले भी होते थे, लेकिन AI base artificial intelligence based चालान किस तरह से होंगे, किस किस खिलाफ वर्जी पे होंगे, ये जनूबी एशिया में पहली दफ़ा हो रहा है और Safe Cities Authority की बदौलत ये होने जा रहा है।
पहले भी होते थे। AI base पहली दफ़ा हो रहा है।
और ये चारों प्रोजेक्ट Safe Cities Authority की जानिब से ही हैं और इनका कल सी एम साहिबा ने आके इफ्तिताह किया, जिसके बारे में ज़ुबैर ने आपको बताया। और ये जो वर्चुअल women police station है, Meri Awaaz Maryam Nawaz, इस पर आज तफसीली हम बात भी करेंगे, तो आपने हमारे साथ जुड़े रहना है। अगले सेगमेंट में डिटेल में हम इस पर बात करेंगे।
हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा?
अगली खबर है जी हमारी कि जैसे हम अपने प्लेटफॉर्म से आपको पहले भी बता चुके हैं कि बीस हज़ार तुलबा के साथ जो कि स्टूडेंट्स को ट्वेंटी थाउजेंड स्टूडेंट्स को इलेक्ट्रिक बाइक्स दी गई हैं ताकि वो आसानी से ट्रैवल कर सकें, घर से बाहर निकलते हैं। आपको पता है कि जी कितने मसाइल का सामना करना पड़ता है आपको ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से, फिर उसके किराए भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो स्टूडेंट्स के इस तरह के मामलात बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इनकी आसानी के लिए बीस हज़ार स्टूडेंट्स को इलेक्ट्रिक बाइक्स बाइक्स का प्रोजेक्ट था सी एम साहिबा की तरफ से। और अब उन्होंने मज़ीद भी एक नया ऐलान किया है, वो ये किया है कि स्टूडेंट्स के साथ साथ जो टीचर्स हैं उनको भी इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगी। तो ये और अच्छी बात है कि आप जब ज़रा स्टूडेंट्स को तो चाहिए होते हैं, टीचर्स के भी मसाइल हैं, ट्रांसपोर्टेशन तो काफ़ी बड़ा इशू है रहता है हमारे हमारे साथ कि एक तो हम टाइम पे पहुंचना भी चाहते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट आप कहते हैं कि थोड़ा टाइम भी ज़्यादा लग जाता है, अगर आपने फेयर बचाना है तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करना है।
ये और अच्छी बात है।
तो इलेक्ट्रिक बाइक ऐसी चीज़ है जो कि पोल्यूशन से भी आप पाक और वो पोल्यूशन वाला रोल मसला भी नहीं रहेगा और अब आसानी आप अगर आपके घर से यूनिवर्सिटी कॉलेज पंद्रह बीस मिनट के फासले पर है तो आप पाँच मिनट का मार्जिन रख के आराम से निकल सकते हैं। तो ये जी वज़ीर आला ने इस हवाले से मंजूरी दे दी है और इसके बाद अब जी स्टूडेंट्स के साथ टीचर्स को भी इलेक्ट्रिक बाइक्स मिलेंगी। तो जिस जिसको चाहिए फौरी तौर पर जाएं, विजिट करें वेबसाइट और बाइक के लिए अप्लाई करें और इन्जॉय करें अपने सफ़र को। अगली खबर आपके पास,
अगली खबर मेरे पास ये है कि डेंगू का वायरल फैल रहा है बहुत तेज़ी से। हमें इस चीज़ हमें हमें जो है ये इस पर एहतियात करनी चाहिए, इस वायरस से बचना चाहिए, बचने के तरीके अडेप्ट करने चाहिए।
वायरस इसका बिल्कुल
तो पाँच सौ चौहत्तर इन और आउट
ज़ुबैर एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर मकामात पर, बिल्कुल
एक हज़ार एक हज़ार एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर मकामात पर इन और आउट पे डेंगी लार्वा, डेंगी के जो लार्वा मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं वो इनसे बचाव की मामलात जो हैं हिफाजती किसी भी किस्म के
ज़ुबैर इंडोर और आउटडोर मकामात पर एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर यानी कि वो डिफरेंट प्लेसेस हैं, क्योंकि आपको जैसे हम बताते हैं कि डेंगू बहुत फैलता जा रहा है, साफ़ पानी से आपने एहतियात करनी है, तो इंडोर और आउटडोर मकामात पर जहाँ जहाँ से लार्वा पकड़ा गया वो एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर मकामात हैं।
मकामात पर
तो इस हवाले से डेंगू की निशानदेही हुई और इस हवाले से गवर्नमेंट ऑफ Punjab भी बहुत से काम कर रही है।
हाँ, गंदे पानी से आपने एहतियात करनी है।
यानी डेंगू साफ पानी पे आता है, साफ पानी से आपने
सेफ साफ पानी पे, आपने एहतियात करनी है। मतलब कहने का मतलब है कि साफ पानी को इस तरह से ढक के रखना है कि उस पर डेंगू अटैक ना, ना कर, कर सके, सके किसी भी किस्म।
बिल्कुल। और अगर कहीं कोई भी सिम्टम आपको महसूस होते हैं, आपको बुखार हो रहा है बहुत तेज़ और आपकी तबीयत ख़राब हो रही है, तो आपने घरेलू टोटकों से अवॉइड करना है। इमीडिएटली आपने डॉक्टर के पास जाना है ताकि खुदा न खास्ता अगर डेंगू है तो उसको फौरी तौर पर पकड़ा जा सके और आपकी कीमती जान को बचाया जा सके। आगे हम बात करेंगे, आप सबको पता है कि जी आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल है, तेईस अप्रैल है, तो दुनिया भर में आज यौम किताब मनाया जा रहा है, यानी कि बुक्स का डे मनाया जा रहा है और बीस साल से, गुज़िश्ता बीस साल से इस दिन को मनाया जाता है। आप सोच रहे होंगे किताबों का दिन क्या मतलब? जी मतलब ये है कि आपको एहसास दिलाया जाए कि किताब कितनी ज़रूरी है इंसान की ज़िंदगी में। तो ज़ुबैर, आपको शौक़ है बुक रीडिंग का?
जी बिल्कुल, मुझे बुक रीडिंग का शौक़ है। जब मुझे टाइम मिलता है, फ्री टाइम मिलता है, मैं बुक रीडिंग ज़रूर करता हूँ। आपकी नॉलेज में इजाफ़ा होता है। और एक इसमें बड़ी खूबसूरत कोटेशन है, कोटेशन ये है कि जो लीडर्स होते हैं वो रीडर्स होते हैं। Leaders, readers are basically the leaders. तो जितना आप इल्म हासिल करेंगे उतनी ही आप किसी अच्छी महफिल में बैठकर लोगों को उसकी आगाही दे सकेंगे, इल्म बांट सकेंगे और उतनी नॉलेज आएगी आपके पास। तो बुक रीडिंग का शौक मुझे है ताहिरा।
तो बुक वाकई बुक रीडिंग बहुत अच्छी चीज़ है और मैं तो प्रेफर करती हूँ कि आप किताब हार्ड फॉर्म में पढ़ें और जो उसका मज़ा होता है ना किताब
हार्ड फॉर्म में आप ज़्यादा बेहतर तरीके से पढ़ सकते हैं किताब।
हाँ, तो आज ही इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि जी आम आदमी को किताब और कुतुब बीनी की अहमियत से रोशनास कराया जा सके और आप भी बुक्स पढ़ा करें। और इस हवाले से बहुत से सेमिनार्स भी आज हो रहे हैं Pakistan भर में, क्या इंटरनेशनल लेवल पे हो रहे हैं। तो किताब की अहमियत बहुत ज़्यादा है इंसान की ज़िंदगी में और आप सीखने का कोई टाइम नहीं होता, कोई कोई लिमिट नहीं होती। आप ज़िंदगी के हर फेज़ में जो भी चाहें उसको पढ़ सकते हैं, सीख सकते हैं, सिखा सकते हैं। तो पढ़ते रहिए, अच्छी अच्छी बातें, अच्छा इल्म दूसरों को भी देते रहा करें। अगली खबर जो है आपके पास।
अगली खबर हमेशा की तरह गज़ा के हवाले से ऐड करते हैं। वहाँ पर जुल्म और जो बरबरीत हो रही है उसके हवाले से ऐड करते हैं। मज़ीद पचास फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इसराइली मिलिट्री इंटेलिजेंस का सरबराह मुस्तीफ़ी हो गया है, उसने इस्तीफ़ा दे दिया है, लेकिन वहाँ पर जुल्म और बरबरीत का जो निज़ाम है वो सहूनी हमले जारी हैं।
सहूनी हमले जारी हैं।
वहाँ उनकी तंजीम है एक सहूनी, वहाँ पे हमले जारी हैं और वहाँ पे मज़ीद पचास फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। हम डेली बेसिस पे अपने प्लेटफॉर्म से यही बार बार, जब तक ये जंग रुक नहीं जाती, जब तक ये खून का जो वहाँ खून बह रहा है लोगों का, मासूम बच्चों का, औरतों का, रुक नहीं जाता, हम डेली बेस पे अपने प्लेटफॉर्म पे ये खबर जारी करते रहेंगे और अपनी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे कि ये जुल्म और बरबरीत अब रुक जानी चाहिए। जिस तरह से मज़ीद अब पचास फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, तो अब ये जुल्म रुक जाना चाहिए। हम बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं अपने इस प्लेटफॉर्म से आलमी इदारों को, हमारी आवाज़ अगर पहुंचे तो खुदारा खुदारा इस चीज़ को अब बंद हो जाना चाहिए, बहुत जुल्म हो चुका है। अब इसके साथ साथ हमें लेने ही है अपनी ब्रेक और उसके बाद चलेंगे अपने नेक्स्ट सेगमेंट में। Stay with us.
Welcome back नाजरीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity. और जैसे ब्रेक पे जाने से पहले ज़ुबैर मैं जिक्र कर रही थी, बता रही थी आपको, news में भी हमने बताया ज़ुबैर ने तफसील में कि कल cmpunjab साहिबा आई हुई थी और उन्होंने inauguration किया बहुत सारी चीज़ों का, जिनमें से एक वर्चुअल women police station भी था। तो क्या है जी ये वर्चुअल women police station? आप सब सोच रहे होंगे कि ख़वातीन का police स्टेशन तो ऑलरेडी लाहौर में मौजूद है, तो ये वर्चुअल women police station क्या है जी, किस तरह से ये काम करता है, कैसे आप इस राब्ता कर सकते हैं, आपके लिए क्या मज़ीद खिदमात हम लेके आए हैं। तो हमने जी मदऊ किया है आज अपने शो में मिस अक्सा फ़याज़ को, जो कि हैं in charge virtual women police station. उनको प्रोग्राम में welcome कहते हैं और उन्हीं से जानते हैं कि किस तरह से ये वर्चुअल women police station काम कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम अक्सा।
क्या हाल चाल है, खैरियत से हैं?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह।
सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया, हमारे शो में टाइम आपने दिया। और उसके बाद मैं आपसे सबसे पहला सवाल ये करूँगा कि ये बताएं कि वर्चुअल women police station क्या है और किस तरह से काम करता है? ये कोई नई चीज़ है जो कि पहले कभी नहीं थी?
जी, अपनी तर्ज का ये Pakistan में पहला women police station बनाया गया, जहाँ पे ख़वातीन से मुतल्लिका जितने भी मसाइल हैं उन्हें सिंगल कॉल के ज़रिए से हल किया जाता है।
अच्छा,
यहाँ पे आप जो हमसे राब्ता कर सकते हैं कैसे, वन फाइव पे जब आप कॉल करते हैं, वन फाइव क्योंकि एक इमरजेंसी नंबर है, इमरजेंसी की सूरत में वन फाइव पे तो कॉल करना था, लेकिन उसके बाद एक आईवीआर चलता है और वहाँ पे आपसे पूछा जाता है अगर आप वर्चुअल women police station से बात करना चाहते हैं तो आप दो दबाएं।
बिल्कुल
जब आप दो प्रेस करते हैं तो आपकी कॉल हमारे पास आ जाती है।
ठीक है, सही,
तो जहाँ पे विक्टिम हमारी जो है वो फीमेल है या फिर कॉलर बेशक अगर मेल है, अगर वो कोई ना कोई मसला किसी खातून के साथ है तो उस सूरत में वो मामला जो है वो जितना भी उनका केस है वो हम हैंडल करते हैं।
ठीक है।
सही।
यानी कि वर्चुअल women police station का मतलब ये है कि है तो वो police स्टेशन ही, लेकिन वर्चुअली यानी कॉल के थ्रू आप आपसे कनेक्ट किया जा सकता है और आप आपका आपसे राब्ता किया जा सकता है।
जी, ऐसे ही है।
ठीक है। अच्छा, मुझे बताएं कि राब्ता आपसे करना वन फाइव पे सिर्फ आपसे कांटेक्ट किया जा सकता है या कोई और भी तरीकाकार है वर्चुअल women police station से राब्ता करने का?
मतलब कहने का मकसद ये है कि वर्चुअल women police station में क्या क्या फीचर्स मुतारिफ़ करवाए गए हैं,
हाँ, अगर
इनकी वर्किंग किस तरह से है?
क्या वर्किंग है?
आप वन फाइव पे कॉल करते हैं, एक तो वो हमने आपको तरीका बता दिया, इसके अलावा womensafetyapp, womensafetyapp के ज़रिए भी आप हमसे राब्ता कर सकते हैं।
ठीक है।
अब womensafetyapp में डिफरेंट फीचर्स हैं, लाइव कॉल का है, live chat का है, इसके अलावा आप video call, video call पे भी जी आप हमसे राब्ता कर सकते हैं।
अच्छा, video call के थ्रू भी राब्ता किया जा सकता है।
क्योंकि मैं वही सोच रहा था, वर्चुअली का मतलब ही होता है कि कोई वीडियो वगैरह का लिंक होगा इसमें बीच में।
जी, कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी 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 जी
आप हमें घर बैठ के या जहाँ पे भी आप मौजूद हैं, आप हमें वहाँ बैठ के अपना मसला बता सकते हैं कि आपके साथ इशू क्या चल रहा है और आपको police की मदद दरकार है। पहले भी police मदद फ़राहम कर रही थी, लेकिन अब वो जो एक परेशानी थी कि हम police से कैसे राब्ता करें, दरमियान में कोई होगा कि नहीं होगा, हमारी बात सुनी जाएगी कि नहीं जाएगी, police ऑन टाइम police को पहुंचाना, police को भी बताना।
सही,
कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारी जो फीमेल्स हैं कॉल तो कर दी, आगे नंबर बिज़ी कर दिया। police हमारे दरमियान में ही कहीं वो घूम रही है, वो परेशान है, वो घूम ढूंढ रही है उनको कि ये कहाँ से कॉल आई थी, क्या हुआ।
हम्म।
हम क्या करते हैं, हम सारी इन्फॉर्मेशन खातून से ले ली हमने और आगे अपनी जो हमारी जो Punjab Police है, हम उनको आगे कन्वे कर देते हैं, बता देते हैं कि आपने इस जगह पे, इस पॉइंट पे इनसे राब्ता करना है, यहाँ पे पहुँचना है आपने। तो हमारा जो काम है वो सार दोनों पार्टीज़ को आपस में कनेक्ट करवाना है।
बेसिकली आप उस खला को पुर कर रहे हैं जो कि उस विक्टिम और police वाले के दरमियान में थी, उनको कनेक्ट करा रही हैं आप बेसिकली।
पुर कर रहे हैं। दरमियान में था। बिल्कुल ऐसे ही है।
अच्छा मैं सक्सा मुझे ये बताएं कि virtual women police station ये एक अभी रिसेंटली लॉन्च किया है cmpunjab साहिबा ने, लेकिन ऑलरेडी Punjab के अंदर भी तो women police station हैं, तो फ़र्क क्या देखती हैं आप इन दो चीज़ों में?
जी। जैसे ही इसका नाम है वर्चुअल, कि आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी जी। अच्छा।
वो police स्टेशन तो पहले से बने भी थे, अच्छा काम भी चल रहा था, लेकिन ख़वातीन के साथ वही मसाइल हैं, हम जा नहीं सकते, घर में कोई मौजूद नहीं है, रात का वक्त है, अब हम क्या करें, मसला जो परेशानी वो तो अभी है ना, कोई निकलने नहीं दे रहा, या फैमिली प्रेशर है हमारे ऊपर कि हमें नहीं जाने देंगे।
सही। जा नहीं सकते या कोई निकल ही नहीं दे रहा, बंद किया हुआ है, बंद किया हुआ है घर में।
कई ऐसे केसेस भी आते हैं, कई ऐसे मामलात भी थे कि जहाँ पे ये देखा गया कि ख़वातीन जो हैं वो कहते हैं कि जी हमारे साथ ये इशू है, हम इसको प्रोसीड करवाना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि फैमिली प्रेशर है, हम कैसे जाएंगे, जब तक police से मिलेंगे नहीं तो आगे हमारा काम होगा नहीं,
वो जो police थानों के जो बहुत ज़्यादा चक्कर लगाने पड़ते थे ख़वातीन, बिल्कुल उसको कम किया।
चक्कर लगाने पड़ते हैं। दो मसाइल थे, एक तो ये कि आपको जाने नहीं दे रहे, दूसरा आप चले जाते तो आगे कोई मामला नहीं हो रहा ना आपको।
ठीक है।
अगर आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो मसरूफ़ है, वो किसी और, देखिए एक टाइम टेकिंग था ना, आपके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के पास और भी हज़ारों केसेस पड़े हुए हैं।
टाइम टेकिंग प्रोसेस था,
तो इस सारे इशू को ख़त्म करने के लिए, सारे जो भी हैसल था, ये जितनी भी परेशानी थी ख़वातीन के लिए, उनको अब हम क्या कहते हैं, वो घर बैठ के अपना उन्होंने एक जो इशू था वो बता दिया, उनकी एप्लीकेशन सबमिट हो गई।
ऐसे ही डेफिनेटली
जो उनका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है उनके साथ एक टाइम फिक्स किया जाता है कि इतने बजे या इस टाइम पे आपके जो आपका राब्ता करवाया जाए इस खातून के साथ। अगर खातून ये कहती है कोई लीगल गाइडेंस चाहिए, अगर कुछ जानना चाहती है, अपने केस के हवाले से पूछना चाहती है कि मेरा एफआईआर तो होगी, आगे क्या सवालात है ना, ख़वातीन को नहीं, अक्सर लोगों को नहीं पता चलता कि एप्लीकेशन ई टैग का नहीं पता, लोगों को नहीं पता कि एप्लीकेशन सबमिट होगी या ई टैग क्या चीज़ है, ई टैग लग गया आगे एफआईआर होगी नहीं होगी, हुई भी या फाइल हो गया, ख़त्म हो गया।
एक आम पर्सन को नहीं पता प्रोसीजर का और सारा सारा। ठीक है,
तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हम उनको फ़ोन पे प्रोवाइड करते हैं।
सही।
हम वो उन ख़वातीन को जो हमारे विक्टिम हैं, हम उनके नंबर में उन्हें राब्ता करते हैं, हमारे जो ऑफिसर्स हैं वो उन्हें बताती हैं कि जी आपकी एप्लीकेशन तो थी, आगे आपके एफआईआर लॉज हो चुकी है मैडम, अब आपका जो प्रोसेस है वो यहाँ तक पहुँच गया है। इसके अलावा अगर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को हमने वो जो टाइम दे दिया, उसमें हमारी जो अपनी ऑफिसर है वो उस कॉल में बैठती, कॉन्फ्रेंस कॉल करवाते हैं। फिर खातून जो हमारी विक्टिम है वो अगर जो भी जानना चाहती है, जो भी उसके सवालात हैं, उन सवालात के वो जवाबात, वो जो भी सवालात हैं वो अपने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से करते हैं।
अच्छा,
वो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है उनके जितने भी जो कन्फ्यूजन्स हैं, जहाँ पे उनको लगता है कि इनको इस तरह की रहनुमाई की ज़रूरत है, वो भी उनको फ़ोन पे बता देते हैं कि जी आप, ताकि वो उसको police स्टेशन ना आना पड़े, उसके वो चक्कर।
मतलब एक पढ़े लिखे एक पढ़े लिखे तरीके से, एक अच्छे तरीके से खातून उनको उनका मसला सुन भी रही है और उसके
जी
हम्म।
बिल्कुल,
बाद उन, उसको रास्ता भी दिखा रही है कहाँ आपने जाना है, किस तरह से। अच्छा, जब तक केस ख़त्म नहीं होता आप लोग उसको उसको केस को चेक करते रहते हो, फॉलो करते रहते हो।
तब तक फॉलो करते हैं हम, जब तक केस उसका ख़त्म नहीं, जब तक उसका जो केस है एक टर्म यूज़ होती है चलान सबमिटेड। जब तक वो अदालत में नहीं, अगर मैं आसान अल्फाज में कहूँ, जब तक उस वो अदालत में नहीं चला गया, उसका जो चलान है वो जमा नहीं हो गया, आगे जो कानूनी कार्रवाई वो अदालत की है।
ठीक है। अदालत की है, ठीक है।
हमारा काम उससे पहले तक का है। हम अपने विक्टिम को तब तक बताते रहते हैं या उसके साथ तब तक राब्ते में रहते हैं जब तक कि उसका वो वहाँ तक का काम नहीं होगा। जब वो कानून के दरवा अदालत के दरवाज़ों पे पहुँच गया, उसके बाद से हमारा काम ख़त्म हो गया और उसके बाद फिर जो उसकी कानूनी कार्रवाई बनती है उसके कोर्ट के हवाले से, वो उस हिसाब से वो उसे प्रोसीड किया जाता है।
कोर्ट के हवाले से वो सारी प्रोसीजर। अच्छा, तो मुझे ये बताएँ कि आपके पास जो एप्लीकेशंस वगैरह हैं वो सारी वो लाहौर बेस ही होंगी सारी या ये Punjab में कहीं भी किसी ख़ातून को मसला है तो उस उस पर भी वही आई I V R चलेगा जब आप वन फाइव पे कॉल करेंगे वो भी आपसे राब्ता कर सकती हैं?
जी। बिल्कुल, पूरे Punjab में कहीं से भी हमें कोई कॉल करता है तो वही उसे आवाज़ सुनने को मिलेगी, वही आई वी आर होगा कि जब आप वन फाइव पे कॉल करेंगे आई वी आर चलेगा, उसके बाद वो जी टू प्रेस करते हैं आप virtual women police station के लिए, उनकी कॉल हमारे पास आएगी।
सही।
सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आपके पास Womensafetyapp है, अगर आपकी कॉल नहीं करना, अव्वल तो ऐसा होगा नहीं, लेकिन अगर आप कॉल के ज़रिए से हमें कनेक्ट नहीं करते, आप किसी ऐसी जगह पे हैं, आप कहते हैं कि देखिए मैं इस जगह पे हूँ, आप वीडियो मैं आपको दिखा रही हूँ और आप ये देखिएगा मेरे आसपास क्या हो रहा है, उस सूरत में भी आपका जो केस है वो हमारे पास ही आएगा।
अच्छा।
सही।
अगर आप कहते हैं कि नहीं जी मैं मैंने चैट करनी है, मैं बोल नहीं सकती, फॉर एग्जांपल कोई लड़की है ऑटो में बैठी है, ऑटो उसका जो है कोई भी राइड है ना, उसकी कोई भी ऐसी राइड है, वो बोल नहीं सकती, उस सूरत में वो बोल नहीं सकती, वो live chat करेगी।
सिचुएशन ऐसी है कि कॉल पे बात नहीं हो सकती। ठीक है।
चैट भी वो हमारे ही ऑफिसर, हमारी जो फीमेल ऑफिसर है उसके साथ वो चैट करेगी, उसे बताती है, वो सारी इन्फॉर्मेशन देती है। फिर अगर वो video call मैंने आपको बता दिया, चैट का मैंने आपको बता दिया, कॉल के अलावा अगर आपको ऐसी सूरत हाल बनती है कि नहीं जी एक दफ़ा ऐसे केसेस हुआ भी, अभी रिसेंटली हुआ, कल के दिन में हमारे पास एक कॉल ऐसी आई, उसने कहा कि जी मेरे साथ ये इशू है और लेकिन मैं ज़्यादा बता नहीं सकती, मैं बोल नहीं सकती, तो हम उसे ऐसे क्लूज़ देते हैं कि जिसे हम आप हमें इशारतन बता दें कि क्या आप अभी नहीं बता सकती या आप वाकई में सुलह करना चाहती हैं।
अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि नहीं जी मैं बता, उसने कहा जी हाँ जी मैं कोई है पास, बस।
हाँ, पास है कोई, ठीक है।
हाँ, हमारी फीमेल ऑफिसर ने पूछा आपके पास कोई है, तो उसने कहा जी। वो जब यहाँ हुआ तो वहाँ पे हमने उस मामले को रोक दिया, ठीक है जी, थोड़ी देर बाद उससे राब्ता किया गया। ये सारे ऑप्शंस दिए जाते हैं सिर्फ और सिर्फ हमारी जो फीमेल्स हैं उन्हें फैसिलिटेट करने के लिए, जितना हो सके हम उनको करें।
कि मैक्सिमम जितना पॉसिबल हो सकता है उसको फैसिलिटेट किया जा सके, ठीक है।
बिल्कुल कि अब वो जो था, आप इसे इस तरह से कह सकते हैं कि ख़वातीन की आवाज़ बना। ये cmpunjab की तरफ से ये initiative इसीलिए लिया गया कि ये जो घर बैठी ख़वातीन हैं, कोई स्टूडेंट है, कोई ऐसी मामला भी हो जाते हैं कि वो बच्चियाँ नहीं बता पाती, हरासमेंट का केस है, आपको आप जाते हैं, आप अपनी जॉब पे जा रहे हैं, आप अपने स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, या कोई फैमिली मेम्बर है, फैमिली फ्रेंड्स भी होते हैं, हरास कर रहे हैं, उस सूरत में क्या करें? बच्चियाँ परेशान रहती हैं, नहीं बताती, नहीं
हम्म।
घर वालों को नहीं बता सकती, ठीक है।
घर वालों को नहीं बता सकते, police के साथ तो बात करना बहुत दूर की बात है, अपनी फैमिली को नहीं वो बता पाती, उस सूरत में वो हमें चैट के ज़रिए बताती हैं।
हम्म।
अब Womensafetyapp में आप वीडियो जो एविडेंस है वो भेज सकते हैं, आप जो कोई इमेज है वो आप हमें वो अटैच कर सकते हैं, जो एविडेंसेस हैं वो आप अटैच कर सकते हैं कि ये मेरे साथ इशू है, ये देखिए ये ऑथेंटिक केस है, अब मेरी मदद की जाए।
ठीक है।
तो हमारा जो एस ओ पी है वो ये है कि अगर कोई आ गया किसी की, ऐसा कि कोई भी नहीं होगा जिसकी सुनवाई नहीं हो रही, किसी का भी कोई भी केस है, कोई भी इशू है, सुनवाई ज़रूर होगी अब
सही।
हम्म।
उसकी, जिस हद तक।
उसको जिस हद तक मदद चाहिए आप उसको प्रोवाइड करते हैं, उसका हाथ पकड़ लेते हैं जब तक उसका मसला हल ना हो जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
ठीक है, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है क्योंकि पहले इससे पहले ज़ुबैर हम देखते थे कि ख़वातीन ये गिला करती थी या कई काफ़ी हद तक वही बात की इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स के बाद बहुत सारे केसेस होते हैं, तो फीमेल स्पेसिफिकली उनको नहीं उस तरह से ट्रीट किया जाता था कि हमारा केस क्या है, अब हम क्या चले, और लॉन्ग प्रोसीडिंग्स होती थी।
जी।
तो अब आप इस टाइम को भी शॉर्ट कर दिया जाएगा कि शॉर्ट टाइम में कोई टाइम पीरियड भी रखा गया है कि किस किस्म के केसेस में कितना टाइम दिया जाएगा?
बिल्कुल। बिल्कुल। टाइमलाइन सेट की गई है। बिल्कुल, इसकी टाइमलाइन सेट की गई है कि अगर हमारे पास कोई हीनियस कॉल है, जैसे रेप केसेस आते हैं, कोई डोमेस्टिक वायलेंस का। अच्छा, एक चीज़ ये होती है कि ये पर्सपेक्टिव बना हुआ है कि शायद डोमेस्टिक है, कोई बात नहीं, इतना तो घरों में हो जाता है। हमारे लिए ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, लेकिन अब इस चीज़ को नॉर्मलाइज नहीं रखा गया।
ये तो नॉर्मल है ना, हमारा कल्चर है। ठीक है।
डोमेस्टिक वायलेंस भी है तो भी हमारे लिए उस केस की उतनी ही अहमियत है जितनी बाकी हीनियस केसेस की है।
ठीक है।
तो डोमेस्टिक का भी होगा तो उसकी सुनवाई ज़रूर होगी।
सही।
जब तक कि हमारी जो विक्टिम है वो सेटिस्फाई नहीं होती तब तक हम अपना बैठ के काम करते हैं। इसके अलावा हमारी विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर हैं, उनका काम है अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसे हीनियस कॉल आ गई है जिसमें आपको लगता है कि आपका विक्टिम जो है किसी ट्रॉमा से गुजर रहा है, तो हमारे विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर का काम है उसकी उसके साथ मुसलसल राब्ते में रहना, उसकी काउंसलिंग करते रहना, वो परेशान है, उसकी परेशानी जिस हद तक हम कम कर सकते हैं बातचीत के ज़रिए से उसकी उस परेशानी को कम किया जाता है।
अच्छा। सही।
अच्छा मैं अक्सर मेरा अगला सवाल आपसे ये बड़ा अहम सवाल है, क्या इस VirtualPoliceStation जो women virtual women police station है, क्या इसमें सिर्फ खातून ही कॉल कर सकती है?
जी। अच्छा, ये सवाल अक्सर लोगों की तरफ से हमें आ रहा है कि क्या सिर्फ ये अ, नहीं।
जी जी जी, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, वही मेरे दिमाग में आ रहा था कि कहीं वही कर सकती है या कोई और इसमें कोई तरीक कोई तरीक़ेकार हैं और इस पर आप गाइड करें प्लीज़।
उनके बिहाफ पे। हम्म।
बिल्कुल, अगर कोई मर्द कोई मर्द हज़रात हैं, उनकी घर की ख़वातीन के साथ भी कोई इशू चल रहा है, विक्टिम तो हमारी वही बात आ गई ना, विक्टिम तो हमारी खातून ही है,
कोई मसला मसाइल है,
ठीक है।
तो कॉलर कोई भी हो, हम
मतलब जो चीज़ खातून से लिंक कर रही है डजेंट मैटर कि वो खातून कॉल करे या मर्द कॉल करे, अगर वो
बिल्कुल।
कॉलर कोई भी हो सकता है।
वन फाइव पे कॉल करके जिस तरह भी आपने बताया दो प्रेस करे तो वो ये बता सकता है कि फलां घर में उस खातून के साथ तशद्दुद हो रहा है।
जी। बिल्कुल, ये डील करते हैं।
इस इन चीज़ को भी आप लोग डील करते हैं। ठीक हो गया।
ऐसा होता भी है अक्सर। पहले भी अगर हम वन फाइव के केसेस उठा के देखते हैं तो ये होता भी है कि मर्द हज़रात कॉल करते हैं, कहते हैं कि जी हमारी वालदा के साथ, बहन के साथ, बेटी के साथ ये इशू है। उस सूरत में भी उन्हें डील तो किया जाता है, लेकिन अब ज़्यादा फोकस उन्हीं लोगों के ऊपर है जहाँ पे विक्टिम हमारी फीमेल है।
ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर है virtual women police station है बेसिकली।
कॉलर कोई भी हो, बिल्कुल, कॉलर कोई भी है, क्योंकि खातून है हमारे, तो हम उसे अपनी अपनी खातून को हम अकेला नहीं छोड़ेंगे।
मतलब मसला म, मतलब मसला जहाँ पे खातून का लफ्ज़ है
सही।
जी।
वहाँ पे virtual women police station है।
बिल्कुल।
और फिर
ये हम एक ये तो एक लाइन बड़ी खूबसूरत बन गई है कि जहाँ पे खातून का मसला है वहाँ पे virtual women police station है।
जी।
That's very nice.
और ये कि फिर ज़ाहिर है जितनी भी केसेस आपके पास आएंगे फिर इसका कोई आप डेटाबेस भी मेंटेन करेंगे और उसको कि, किस हवाले से कितने केसेस आपके पास आ रहे हैं। और अगर आपको यहाँ ये लगे कि कोई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर किसी खातून के साथ कोऑपरेट नहीं कर रहा तो फिर क्या आप लोगों की एसओपी होगी इस हवाले से?
जी।
फिर उसके ख़िलाफ़ भी कोई महकमाना कार्रवाई होगी या फिर क्या, किस तरह से आप इस केस को देखेंगे?
बिल्कुल ऐसे ही है। अगर कोई खातून ये कहती है कि मेरे साथ जो मेरा इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है वो मेरे साथ तआवुन नहीं कर रहा, तो हम यूँ समझ लें एक लेवल अप कर देते हैं। वो कैसे?
अच्छा, ठीक है।
कि अगर किसी आईओ का प्रॉब्लम है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर का प्रॉब्लम है, तो हम उनके जो मुतल्लिका एसपी साहब हैं, हम उनके नोटिस में ये बात दे देते हैं।
सही।
अगर एसपी साहब मतलब वहाँ से अगर आप तआवुन नहीं कर पा रहे हैं, आपको लगता है कि नहीं, तो एक और लेवल अप कर दिया। अब डिस्ट्रिक्ट्स के हवाले से अगर हम बात करें, जैसे बताया गया कि पूरे Punjab को हम कवर कर रहे हैं, तो कई ऐसे केसेस होते हैं कि जी जहाँ पे कहीं ना कहीं शक रह जाता है कि शायद ये अभी तक जो है आ, हमारे कॉलर क्योंकि मुतमईन नहीं है, तो शायद कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। हो सकता है कि हमारी खातून के ऊपर प्रेशर है फैमिली का, सोसाइटी का, कि सुलह सुलह सफाई कर लें जी, आपको आगे प्रोसीड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ऐसे भी अगर हमारे किसी फीमेल ऑफिसर को इस तरह का कोई शुबा होता है कि नहीं जी हो सकता है कि इससे ज़बरदस्ती सुलह सफाई करवाई जा रही है, तो हम मुतल्लिका डीपीओ साहब को वो केस एस्केलेट कर देते हैं।
सही।
उनके नोटिस में देते हैं कि आपके डिस्ट्रिक्ट का ये इशू आया और हमें ये शक पड़ता है कि कुछ तो गड़बड़ चल रही है, चाहे वो उसका इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर उसके साथ तआवुन कर रहा है नहीं कर रहा, police का मसला है या उसकी फैमिली का इशू है, अगर वो इस डिस्ट्रिक्ट का ना तो हम वो डीपीओ साहब के नोटिस में दे देते हैं कि अब आप इस केस को देखें।
अच्छा, ठीक है, ठीक है। हम्म। ठीक है।
और वो जो फाइनल वर्डिंग वहाँ से जो हमारे पास आती है उसके ऊपर फिर हम फाइनल डिसीजन यहाँ से होता है कि ऐसा केस क्लोज होगा या नहीं होगा।
ठीक है।
उससे पहले तक केस क्लोज नहीं होगा।
मतलब आप हाई ऑप्स को फौरी तौर पे अलर्ट करते हैं और उनको वो केस सेंड कर देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है। Thank you so much Aqsa, आपने टाइम तो दिया और फिर बड़ी डिटेल में बताया किस तरह से हमारी ख़वातीन के लिए इतना ज़बरदस्त initiative लिया गया है।
कोई कोई इम्पोर्टेंट आप मैसेज देना चाहें हमारे प्लेटफॉर्म से?
हाँ, आखिर में कि ख़वातीन को कि वो उन, उनका बात करना या उनका अप, अपने लिए आवाज़ उठाना कितना ज़रूरी है।
जी, आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। हम जानते हैं कि बहुत मसाइल हैं, हम जानते हैं कि बहुत ज़्यादा प्रेशर है और कई ऐसी मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ता है, लेकिन अब वही बात कि अब सुनवाई सबकी होगी, ऐसा कोई भी नहीं है जिसकी सुनवाई नहीं होगी। और वो स्पेशली मर्द हज़रात कि हम जानते हैं कि आपके घर में माँ है, बहन है, बेटी है, बीवी है, आपके घर में ख़वातीन मौजूद हैं। अब आपने ये नहीं सोचना कि लोग क्या कहेंगे। अगर आप कॉन्फिडेंशियल रखना चाहते हैं अपनी अपने नाम को सीगा राज में रखते हुए भी आप अपना मसला बता सकते हैं। ख़वातीन हैं या मर्द हज़रात हैं, <clears throat> अगर वो ये कहते हैं कि हमारा नाम सीगा राज में रहे, हमारा मसला भी हल हो जाए, तो आपका नाम सीगा राज में भी रखा जाएगा और आपके जो भी मसाइल हैं उन्हें पूरा हल करने की कोशिश की जाती है यहाँ पे। इसके अलावा Womensafetyapp लाज़म है। Womensafetyapp लाजमी तौर पे अपने जो ख़वातीन हैं उनके मोबाइल फ़ोन में ज़रूर इंस्टॉल कीजिए, क्योंकि वही एक एप्लीकेशन है जो आपको अक्सर बच्चों को नहीं पता होता कि हम जहाँ से गुजरे ये जगह कौन सी है, ये कौन सा इलाका है, हमें थाना कौन सा लगता है।
इंस्टॉल्ड।
आपकी लोकेशन हमारे पास आ जाती है, तो आपकी लोकेशन हमारे पास आएगी, हमारे लिए आसानी हो जाती है। आप सिर्फ अपना मसला बताएं, police को वहाँ पे डिस्पैच करवाना, police वहाँ पे पहुँची है नहीं पहुँची, क्या हुआ क्या नहीं होना, ये सारा काम हमारा है। आपका काम सिर्फ अपना मसला बताना है। तो एप्लीकेशन ज़रूर इंस्टॉल कीजिए।
ठीक है।
बहुत शुक्रिया मैडम आपका, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। ये थी हमारे साथ In-charge Women virtual police station की अक्सा साहिबा, और इन्होंने हमें बताया कि वर्चुअल women police station कैसे काम करता है और आने वाले वक्त में कैसे काम करेगा, किस तरह के केसेस, किस तरह के मसाइल यहाँ पे डील होंगे आपकी मदद के लिए, ख़वातीन ख़वातीन की मदद के लिए
आपकी मदद के लिए यहाँ हाँ, यहाँ पे पूरा स्टाफ मौजूद है, लेकिन लेकिन आपने अपनी आवाज़ खुद उठानी है, अपना मसला हमें बताना है, बाकी हमारा काम है।
ख़ुद बुलंद करनी है। और और इसके साथ साथ इस तरह हमने शो के दौरान भी एक बड़ी खूबसूरत लाइन बोली कि जहाँ ख़वातीन का मसला है वहाँ पे वर्चुअल women police station मौजूद है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसके साथ हमने लेनी है एक ब्रेक और ब्रेक के बाद चलेंगे अपने नेक्स्ट सेगमेंट में। Stay with us.
Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity और अब वक्त हुआ जाता है हमारे बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट का जिसका नाम है दिलचस्प अजीब।
दिलचस्प अजीब।
और इसमें हम आपके लिए लेके आते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग ख़बरें। तो पहली खबर जो है मैं शेयर करूंगी अपने नाजरीन के साथ, बड़ी ही ज़बरदस्त खबर है।
जी जी प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।
आपको हीरे पसंद हैं? मेरा ख्याल है ये ऐसा ऐसा सवाल है जिसका जवाब ना तो किसी के पास नहीं होगा ना।
क्या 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 कहती हैं आप, क्या कह जाती हैं आप, क्या कह जाती हैं आप?
हाँ, क्या बात है। तो इसका हाँ ही जवाब होगा ना, मेरे ख्याल है ये सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं होगी कि हीरे तो सबको पसंद है।
ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स सबको पसंद, बड़ी नायाब चीज़ है और इसकी वर्थ और वैल्यू भी बहुत ज़्यादा होती है।
हाँ। अच्छा, हीरा आपको पता है कि हीरे बहुत सारे हीरे हीरे की टाइप्स होंगी और बहुत बहुत तरह का खूबसूरत पत्थर है जिस जो नायाब पत्थर है और बहुत ही वैल्यूएबल, बड़ी इसकी प्राइस भी बहुत आपको पता है हाई होती है।
ना कि सिर्फ ना कि सिर्फ ताहिरा, पत्थरों में हीरे होते हैं, इंसानों में भी हीरे होते हैं।
लेकिन हाँ, ये तो है, ये तो खैर इस पर भी बात करेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग, ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा।
<laughs> इसमें भी बात करेंगे। इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बात एकदम से मेरे दिमाग में आई।
लेकिन जी ये एक नया काम हुआ है कि फूलों की मदद से दुनिया का पहला हीरा तैयार कर लिया गया है ना।
वाओ, बहुत खूब।
आप हमेशा देखते हैं कि जी पत्थर है कोई, उसकी बहुत सी टाइप्स हैं, तो ये हीरा है, ये फलां हीरा है। अब हीरे की ज़्यादा डिटेल तो मुझे नहीं पता, आपको पता होगी। तो इस तरह से एक नए अपने तर्ज का एक नया हीरा बनाया गया है। चीनी साइंसदानों ने फूलों की मदद से दुनिया का पहला हीरा तैयार कर लिया है।
हम्म
ये बड़ी ज़बरदस्त खबर है और बहुत ही रीसेंट खबर है। इसकी तफसील भी आप जाके पढ़िएगा। कुछ मैं आपको तफसील इस बारे में बता भी देती हूँ कि ये जो फूल है, मकामी फूल थे वहाँ के, इसका आगे डिटेल में बताती हूँ कि इसका क्या नाम है।
हम्म
उसमें कुछ कार्बन एटम्स से जिनको उन्होंने यूज़ किया, उन फूलों से निकाला और उसके बाद फिर उस हीरे को डिज़ाइन किया कार्बन एटम्स की मदद से।
ओके, अच्छा, सही।
और ये जो फूल है जिसको उन्होंने इस्तेमाल किया चाइना के साइंसदानों ने, साइंटिस्ट ने, उसका नाम था रेड पियोनीज़, अगर मैं गलत प्रोनाउंस नहीं कर रही इसको, रेड पियोनीज़ के नाम के, और उसमें से कार्बन एटम्स निकाले गए और थ्री कैरेट का ये हीरा तैयार किया गया। और ये अपनी नौइयत का पहला हीरा है दुनिया में, आज से पहले किसी ने फूलों से हीरा तैयार नहीं किया गया। और इसकी जो जिसे कहते हैं inauguration और पूरी जो सेरेमनी होती है नकाब कुशाई की, वो चीन के सूबे हेनान के शहर लोयांग में की गई।
हम्म
और बड़ा बहुत ही लोगों ने इस, इस, इसमें इंटरेस्ट भी लिया और बड़ी दुनिया ने इसको आके देखा भी। और इस हीरे की कीमत जी तीन लाख युआन जो चाइनीज़ करेंसी है, ये इसकी कीमत है और इसकी प्राइस है। इसकी मज़ीद तफसील भी आप जाके देखिएगा कितना खूबसूरत और नायाब ये हीरा है और कैसा लग रहा है।
और आपने ख़रीदना है नहीं ख़रीदना ये भी आप अब ये तो आपकी जेब पर डिपेंड करता है ना। फिर आप इसको सर्च भी कीजिएगा। ज़ुबैर से पूछते हैं कि क्या इंटरेस्टिंग खबर ये आज निकाल के लाए हैं, खोज के लाए हैं अपने नाज़रीन के लिए।
हम्म, इंटरेस्टिंग खबर तो मैं भी लेकर आया हूँ, जिस तरह आप बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर लेकर आई हैं। अच्छा मुझे बात बताएं, ये रस्सी का लफ्ज़ सुना आपने? रस्सी बड़ी कॉमन सी चीज़ है ना, तो ये किस चीज़ से तैयार होती है?
हाँ, रस्सी। हाँ, बिल्कुल कॉमन सी चीज़ है। रस्सी, धागा कुछ, हाँ बिल्कुल उसकी कोई, हाँ
नॉर्मली सुना होगा धागों से, अच्छे किस्म के अच्छी नस्ल के धागों से। अगर मैं कहूँ कि एक ऐसी रस्सी जो कि बालों से तैयार होती है, बालों से,
बालों से, मतलब ये जो ख़वातीन के मर्दों के जो बाल होते हैं।
बाल से, और मर्दों के
अच्छा, वैसे दुनिया में ना कुछ भी हो जाता है, मैं कहती हूँ नथिंग इज़ इम्पॉसिबल।
दुन, दुनिया में कुछ भी हो सकता है।
हाँ।
और आ, बिल्कुल सही कहा आपने, और ख़ास तौर पे ख़वातीन के बालों से तैयार की गई रस्सी, और वो भी छोटी मोटी नहीं, पचास मील लंबी,
अच्छा। हम्म। यानी ख़वातीन के बालों का इस्तेमाल करते हुए पचास मील लंबी रस्सी भी बना ली गई।
पचास मील लंबी रस्सी तैयार की गई। एक तहकीक के मुताबिक अगर किसी खातून को, वैसे माज़रत के साथ ऐसा कभी ना हो कि क्योंकि खातून की खूबसूरती में उसका बाल, उसके जो बाल होते हैं वो बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं, आ, कोई शक नहीं है, क्योंकि बहुत सारे मर्द हजरात खातून के घने बालों पे और उनकी घनी जुल्फ़ों पे फरिफ्ता हो जाते हैं।
अच्छा। बिल्कुल ऐसे ही है, इसमें तो कोई शक नहीं है। <laughs> बिल्कुल ऐसे ही है।
बिल्कुल सही। और आ, कभी लेकिन इस तहकीक में बताया गया है कि अगर खातून के सर से सारे बाल उतार दिए जाएं, जो कि ऐसा कभी ना हो, कोई खातून नहीं चाहेगी ऐसा हो उसके साथ, तो पचास मील लंबी रस्सी तैयार की जा सकती है।
अच्छा, मतलब एक एवरेज अगर ख़वातीन के बाल लेंथ एक एवरेज ले ली जाए तो उस पर अगर सारे बालों को उतार दिया जाए,
बिल्कुल। सारे बालों को उतार दिया जाए और उसको उसको फिर एक किसी तरतीब से उसको समेटा समेटा जाए, बनाया जाए उसको तरतीब से, तो पचास मील लंबी रस्सी तैयार हो सकती है।
ज़ाहिर है उसको वो बनाया जाए पूरा।
और ये एक बड़ी ही दिलचस्प खबर मुझे आ, लगी, तो मैंने कहा फ़ौरन ही खबर मैं अपने नाज़रीन और हाज़रीन से शेयर करता चलूँ।
ज़बरदस्त।
और यही
लेकिन इस इसका एक्सपेरिमेंट करने के लिए अपने बाल नहीं काटने बैठ जाने आपने, बस इसको एंजॉय करना है आपने।
और इसका एक्सपेरिमेंट करने के लिए बिल्कुल इसको एंजॉय करना है।
बिल्कुल।
और कोई भी खातून तो खैर कभी चाहेगी नहीं कि उसके सर के बाल इस तरह से काटे जाएं, तो ये कभी ऐसे कोई किसी मर्द के दिमाग में ऐसी कोई ख्याल आएगी कि मैं अपनी घरवाली के बाल काट के एक्सपेरिमेंट करूं या किसी अपनी महबूबा के बाल काट के एक्सपेरिमेंट करूं, बिल्कुल ऐसी गलती मत कीजिएगा, क्योंकि औरत के बालों में बहुत खूबसूरती छुपी है और औरत लगती खूबसूरत अगर उसके बाल खूबसूरत और घने हों।
नो, not at all. <laughs>
तो अब आपने जो हमने ख़बरें आपसे शेयर की हैं, इनको आपने ख़ुद भी जाके सर्च करना है और सर्च करके कमेंट करना है हमारे सोशल मीडिया पेजेस पे, ना कि सिर्फ इन खबरों के बारे में, और भी मज़ीद मामला Technology के पॉइंट ऑफ व्यू से जराइम की रोकथाम के लिए हम क्या कर सकते हैं, क्या स्पेशल मज़ीद initiative ले सकते हैं, जिस तरह से हमने एक virtual women police station का initiative लिया है, इस तरह के मज़ीद initiative अगर आप का कोई मशवरा, कोई भी ऐसी एडवाइस हमें हमारे दिल को लग गई और जो कि पॉसिबल हो सकी, हकाइक पे मबनी हुई, रिसोर्सेज के अकॉर्डिंगली हो सकी, तो लाजमी हम उसको अप्लाई करेंगे, क्योंकि ये अदारा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज आप ही के लिए बनाई गई हैं, आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनाई गई हैं और हमारे फ़राइज़ में शामिल है कि आपको तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। तो आपने कमेंट कहाँ करना है सोशल मीडिया पेजेस पे, ताहिरा बताएं।
हमारा जी ट्विटर हैंडल है P S C A safe cities और हमारा फेसबुक का अकाउंट है Punjab Safe Cities। इसी के साथ मुझे और ज़ुबैर को इजाज़त दीजिए, कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह निगहबान।
अल्लाह हाफ़िज़।